Hello friends, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का दोबारा से फिर HINDI MIRROR चैनल पर स्वागत है। जितने भी स्टूडेंट्स हैं उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के, जिनका इंग्लिश का पेपर होना है 19 और 20 अगस्त को, तो वो हमसे जुड़ जाइए फटाफट। काफ़ी टाइम से आप लोगों की क्वेरी आ रही थी कि मैडम BAEL की भी तैयारी कराइए, तो फ़िलहाल तो हम आपके लिए previous question paper upload कर रहे हैं। इससे पहले हम 301 अपलोड कर चुके हैं, इसमें हमने 18 और 19 का अपलोड किया है। अगर आप BA थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं और आप अभी ये वीडियो देख रहे हैं, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको देख लीजिए जाकर, क्योंकि आपके वहाँ पेपर अपलोड हो चुके हैं। और अभी जो हम पेपर लेकर आए हैं BAEL 201 का, यहाँ पर जो पेपर हम अपलोड कर रहे हैं अभी 18 का और 19 का ही आपके लिए भी लेकर आए हैं। प्रीवियस पेपर से क्या होता है, थोड़ा सा हमें आइडिया हो जाता है कि किस प्रकार से आपके पेपर एग्ज़ाम में आ रहे हैं और किस तरह के क्वेश्चंस एग्ज़ाम में बनते हैं। एज it question नहीं आते हैं, लेकिन अगर हम कंटिन्यू 2-3 साल के पेपर उठाते हैं तो थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि किस प्रकार के क्वेश्चंस जो हैं रिपीट होते रहते हैं। चलिए, अगर वीडियो पसंद आती हैं और आपको लगता है कि आपको चैनल से काफ़ी हेल्प मिल रही है तो एक लाइक तो बनता है चैनल के लिए और वीडियो के लिए, और शेयर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स के लिए जो BAEL यानी कि सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, तो उनके लिए हम पेपर लेकर आ चुके हैं ये। अब इससे पहले अभी हम 101 और 101 का भी 18-19 का ही पेपर लेकर आएँगे। तब तक आपको बने रहना है HINDI MIRROR के साथ। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, जिससे नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहें। चलिए, यहाँ पर जो आपके पेपर का नाम है BAEL 201 INTRODUCING LITERATURE है। अगर आपको पेपर का नाम पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो देख लीजिए। 2018 का पेपर है, 80 नंबर का ही आपका पेपर आ रहा है, आपको मालूम है, लेकिन टाइम कम कर दिया गया है, 2 घंटे का टाइम कर दिया गया है। काफ़ी टाइम लगेगा आपको पेपर करने में। और क्वेश्चंस यहाँ पर जो पैटर्न है वो 4 का रेशो यहाँ पर रखा गया है और 19 नंबर का रखा गया है, लेकिन 2 आपको क्वेश्चन अभी भी करने हैं और 2 क्वेश्चन आपको पहले भी करने होते थे, लेकिन अब 20 नंबर का आपका एक क्वेश्चन होता है और 5 में से आपकी चॉइस होती है। कुछ क्वेश्चंस मैं पढ़ूँगी, कुछ क्वेश्चंस आप खुद से देख लीजिएगा इसमें, क्योंकि क्वेश्चंस जो हैं हमें दोनों ही पेपर आपको भी बताने हैं, वीडियो बहुत लेंदी हो जाती है। चलिए बता देते हैं, कुछ क्वेश्चंस आप देख लीजिए। वैसे तो आप स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका जा रहा है, write a critical note on the university whites, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चंस आप देख लीजिए, क्वेश्चन आपका है critically examine debate between subjectivism and objectivism. ये दोनों क्वेश्चन, जो क्वेश्चन मुझे लगेगा कि बहुत इंपॉर्टेंट है उस क्वेश्चन को मैं आपको पढ़कर बता देती हूँ। दूसरा क्वेश्चन ये भी आप कर सकते हो। चलिए चलते हैं आगे आपके, और जो क्वेश्चन मैं नहीं बता रही, अगर आपको लगता है कि इम्पोर्टेंट है तो उनको आप खुद से ही तैयार कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आपका एक शॉर्ट नोट है on the Anglo Saxon literature पर, फिर राइट है नोट ऑफ जॉन मिल्टन। ये वाला क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जाने वाला है। एक है discuss briefly the characteristics of neo classical writing, तो ये भी आपके लिए अच्छा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर यहाँ पर है, अब देखें यहाँ पर जो अभी ऊपर हमने लॉन्ग क्वेश्चन में देखा था रोमांटिक, यहाँ पर सब्जेक्टिव, अच्छा ये सब्जेक्टिविज्म और ऑब्जेक्टिविज्म के लिए था। अब यहाँ पर आपका आ चुका है, आप इसको भी क्वेश्चन को तैयार कर सकते हैं। Question number four, write a brief note of romanticism. फिर यहाँ पर हम देख लेते हैं कि राइट ए शॉर्ट नोट और कन्फ्यूजन पोएट्री के ऊपर, ठीक है। कॉन्फेशनल पोएट्री वाला भी क्वेश्चन आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। अब ये जो क्वेश्चन है आपसे दूसरे तरीके से भी पूछे जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि हाँ टॉपिक आपके यही हो सकते हैं। अब जैसे रोमांट रोमांटिज्म है, यहाँ पर आपका ये सब्जेक्टिविज्म है, ऑब्जेक्टिविज्म है, तो क्वेश्चन ज़रूरी नहीं कि आपसे यहाँ पर सिर्फ बिटवीन ही पूछा जाए, इनके बारे में और भी कुछ पूछा जा सकता है। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि सिर्फ टॉपिक को फोकस कीजिए, क्वेश्चन को फोकस मत कीजिए। आप जितने भी पेपर देखोगे प्रीवियस पेपर, वहाँ पर देखिए किस टॉपिक को ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, उस टॉपिक में से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। टॉपिक को फोकस करना है, क्वेश्चन को फोकस नहीं करना है। टॉपिक कितनी बार रिपीट हो रहा है वो चीज़ आपको देखनी है, ठीक है। चलिए अब आपका देख लेते हैं नाइनटीन का पेपर किस तरह से आपका आएगा, मतलब आया था। चलिए नाइनटीन का पेपर ये रहा आपके सामने, वही पैटर्न सब में वही है। एटी नंबर का पेपर आता था क्योंकि ये ट्वेंटी नंबर के आपके जो है असाइनमेंट होते हैं, और इस बार तो असाइनमेंट भी चेंज हो चुके हैं। असाइनमेंट अब जो हो चुके हैं वो थर्टी नंबर के हो गए हैं। जो प्रीवियस वाले पेपर के क्वेश्चन हैं उनमें जो है थर्टी नंबर का हो चुका है, और अब पेपर जो आता है वो पेपर भी अब सेवेंटी नंबर का आता है, पहले एटी नंबर का आता था, ट्वेंटी नंबर के आपके असाइनमेंट होते हैं। असाइनमेंट पे मुझे लगता है सभी स्टूडेंट ने कर लिए होंगे। पंद्रह अगस्त लास्ट डेट थी असाइनमेंट की आपकी, अब कोई डेट एक्सचेंज नहीं हुई है, तो जिन्होंने नहीं किए थे उनके लिए तो बहुत नुकसान हो जाता है, क्योंकि आपको असाइनमेंट में भी पास होना तो होता है और आपको जो आपके पेपर होते हैं वहाँ भी पास होना होता है, दोनों में पास होना होता है तभी आप पास होते हैं। अगर आपने असाइनमेंट नहीं दिए हैं तो उसमें आपकी बैक लग जाती है। चलिए देख लेते हैं पेपर का नाम वही INTRODUCING LITERATURE, और ये दो हज़ार, दो हज़ार उन्नीस का आपका पेपर है। चलिए देख लेते हैं किस तरह से यहाँ क्वेश्चंस आपके बने थे।
पहला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर, दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर आपका बन रहा है write a critical note of the Reformation in England. फिर यहाँ पर आप देख लीजिए थर्ड क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन। मुझे लगता है कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट जाने वाला है। फिर यहाँ पर आते हैं आपके, यहाँ पर जो क्वेश्चन आपका बन रहा है जो हमने 18 का अभी आपको बताया था, वहाँ से एक भी क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट नहीं हो रहा है। बिल्कुल आपके अलग 18 में अलग क्वेश्चन आए हैं, 19 में आपके अलग लाए। Write a short note humanism, यहाँ पर राइट ए शॉर्ट नोट आपका विलियम शेक्सपियर, वहाँ पर इनका बिल्कुल भी जिक्र नहीं था। फिर यहाँ पर आपका जो आपकी ये पोयम है write a short note on metaphysical school of poetry, इसके बारे में आपको लिखना है। ज़्यादातर जो क्वेश्चन आते हैं शॉर्ट नोट के ऊपर ही बनते हैं। अब देखिए note, short note, write a brief comment, इस तरह के ही क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा जितने भी आपके टॉपिक हैं उसमें आप एक शॉर्ट नोट तैयार कीजिएगा, जिससे आपका, अभी देखिए विट वाला आपको क्वेश्चन वहाँ भी था और यहाँ पर भी है, लेकिन यहाँ पर दूसरे तरीके से शॉर्ट में पूछा गया। वहाँ आपसे जो एटीन वाला पेपर था वहाँ आपसे लॉन्ग क्वेश्चन की में ये पूछा गया था। तो मैं आपसे वही कहती हूँ कि टॉपिक को पकड़िए, टॉपिक को तैयार कीजिए, ना कि क्वेश्चंस को पकड़िए। PREVIOUS QUESTION PAPER तो हम इसलिए लेकर आते हैं कि थोड़ा आपको आइडिया हो जाए कि कौन से टॉपिक बार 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 रिपीट होते हैं। इसमें दो तीन टॉपिक ही सिर्फ रिपीट हुए हैं, एटीन वाले नाइनटीन में, बाकी नहीं हुए हैं। तो कल भी मुझे लगता है कि मैं और भी पेपर आपके लिए अपलोड कर पाऊँ, तो अगर मैंने किए तो आप उनको भी चेक कर लीजिएगा। और तब तक आपको क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है इसको, और साथ में कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी सेंड करनी है। और 101 का भी रह चुका है 18 19 का पेपर, उनका भी लेकर आएँगे जल्दी ही शाम तक। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ, अपना प्यार और साथ ऐसे ही बना के रखिए।